हेलो एवरिवन वेलकम टू स्टेडी एक्स्पोलोजन आज हम करेंगे एवरेज मैं आपको बता दूँ जब भी एवरेज करना होगा तो एवरेज का फार्मूला क्या रहता है एवरेज होगी आपकी सम अफ अब्जर्बेशन वाए नमबर अफ अब्जर्बेशन यानिकी जो भी अब्जर्बेशन दी होगी उनको सम करना है और डिवाइड कर देना है कितने अब्जर्बेशन थी जैसे मैं एक्जेंपल में आपको बताऊं जैसे मैं आपको देदू अब्जर्बेशन देदू 2,3,6,7,8 इनकी अब्रेज निकालने है तो अब्रेज निकाल लोगे तो क्या करना है सम अब्जर्बेशन इनका सम करना है जानकी 2,3,6,7,8 दिवाइड कर देना है नमबर आफ अब्जर्वेशन कितनी है बंढ़ 1, 2 आ, 3, 4, 5, जबाइड बाइ 5 हो जाएगा, तो जहां से 2 और 3 करेंगे 5, 5 और 6, 11, 11 और 7, 18, 18 और 8 करेंगे 26, तो 26 और 5 करेंगे, तो जबन जाएगा आपका 5, 5 से कटेगा 25, 5, 1, पॉंट लगेगा 0, तो 5, 2 से कट जाएगा 5.2 होगा इसका right answer चलिए हम और example लेते हैं जैसे first question देखिए find the average of 5, 10, 15, 20, 25 तो average जब भी निकालनी होगी तो क्या मैंने आपको बताया sum करना है, divide by number देखना है total कितनी है, ठीक है तो sum करेंगे बन जाएगा 5 plus 10, plus 15 plus 20, plus 25 और divide करना है number of observation कितनी है, 1, 2, 3, 4, 5 5 5 और 10 करेंगे 15 15 और 15 करेंगे 30 30 और 20 करेंगे 50 50 plus 25 करेंगे तो 75 75 divide by 5 हो जाएगा तो 5 into 15 करेंगे तो बन जाएगा 75, यानि कि 15 होगा इस question का right answer next question देखिए find the average of all prime number between 20 and 50 average निकालने हैं उन prime number की जो 20 और 50 के बीच पाए जाते हैं ठीक है तो पहले मैं आपको बता दूँ prime number कूं से है prime number है जो सिर्फ अपने table में आए जैसे 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, so on तो हमने बताने हैं 20 और 50 के बीच 20 और 50 के बीच प्राइम नंबर है हमारे 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47 ठीक है कितने बनगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो जब भी average निकालनी होगी तो इन नंबरों को सम करेंगे और divide by number नंबर आफ observation कितनी है 7 तो सम करेंगे 23 प्लस 29 प्लस 31 प्लस 37 प्लस 41 प्लस 43 प्लस 47 इनका सम करेंगे यह बन जाएगा 251 और divide करेंगे 7 से 251 को divide करेंगे 7 से तो देखिए 7 इंटो 1 7 7 इंटो 3 करेंगे तो 21 4 बच जाएगा और 41 7 इंटो 5 करेंगे तो 35 6 आजाएगा पॉइंट लगेगा तो 0 आजाएगा 8 से करेंगे तो 56 आजाएगा ठीक है तो 35.8 होगा इस question का right answer next question है find the average of natural number up to 100 up to 100 तो मैं पहले बता दूँ आपको natural number कौन से होंगे 1 से लेकर 1, 2, 3, 4 so on ठीक है जाने कि हम कह सकते है all counting number are called natural number लेकिन उन्होंने पूशा up to 100 तो अप से कौन सा start हो रहा है 1 100 तक करेंगे तो 1 से लेकर 100 तक कितने हो जाएगे total 100 हो जाएगे ठीक है तो इनकी जब भी average निकालनी हो natural number की तो मैं आपको बता दूँ जहां से n आपके बन गए 100 ठीक है तो आपने कुछ नहीं करना है simple n plus 1 by 2 गर देना सीधा सीधा तो n है आपको 100 100 प्लस 1 by 2 करेंगे तो बन जाएगा 101 by 2 101 by 2 को divide करेंगे तो बन जाएगा 50.5 50.5 होगा इस question का right answer अगर आप basic से करोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा 1 plus 2 plus 3 plus 4 so on plus 100 तक और divide करना पड़ेगा 100 से तो यह totally time based होगा आपका आपने कुछ नहीं करना है जब भी natural number की average निकालनी हो तो n plus 1 by 2 कर दो n क्या होगा वो number जितने मतलब जहां से पूशा है उन्होंने up to 100 अप होगा natural number होगा आपका 1 से start तो 1 से लेकर 100 तक कितने number बनेंगे 100 तो n आपका 100 आए जाएगा next question देखिए find the average of square of first 20 natural number ज़्याद रखना जब भी natural number निकालने होगे उनकी average square की तो आपने क्या करना है पहले देखिए number है कितने first 20 तो natural number तो आपने क्या करना है simple कुछ नहीं करना है n प्लस 1 2 n प्लस 1 y 6 कर देना है ठीक है n क्या होगा n है आपका 20 तो n होगा 20 तो n प्लस 1 करेंगे जाने कि 20 प्लस 1 करेंगे तो 21 आ जाएगा into 2 n करेंगे n आपका 20 है तो 20 इंटु 2 करेंगे 40 40 plus 1 करेंगे तो 41 by 6 आ जाएगा तो 41 into 21 करोगे तो 861 आ जाएगा 861 by 6 करोगे तो जहां से बन जाएगा 6 को काटोगे 1 time 2 बचेगा 26 into 4 करेंगे 24 2 बचेगा 21 6 into 3 करेंगे तो 18 आ जाएगा 3 बचेगा जहां पर point लगाएगे 0 आ जाएगा 6 into 5 करेंगे तो 30 बन जाएगा तो 143.5 होगा इस question का right answer जो भी इस channel पर नहीं है मैं उनको बता दूँ कि वो मेरी starting से वीडियो सारी देखें ताकि उनका basic clear हो जाए फिर उनको totally trick से समझ आ जाएगा क्योंकि मैं जितना भी बढ़ाऊँगा totally trick से ही बढ़ाऊँगा वो trick से पढ़ने से पहले मेरी trick की वीडियो calculation square, divide सब वीडियो देखो tricks की ताकि आपको अच्छे से वीडियो समझ आए next question देखिए find the average of all odd number up to 100 तो मैं पहले बता दूँँ आपको आड़ नमबर कौँ से है आड़ नमबर होंगे आपके 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, so on ठीक है जाने कि एक एक को शोड के तो up to 100 जब हम आड़ नमबर डून देंगे तो आड़ नमबर कितने होंगे 100 तक 50 जनने कि n आपका 50 हो जाएगा और जब भी average निकालनी होगी आड़ नमबरों की average निकालनी होगी जब भी आड़ नमबर की तो simple आपने n ही करना है n ही होगा इसका answer n कितना है 50 जनने कि इस question का right answer होगा 50 ठीक है जब भी आड़ नमबर की average निकालनी होगी इस question देखिए, find the average of all even number up to 100, up to 100 even number, even number कौन से होंगे, देखें trick, e, v, e, n, कितने letter है, 4, तो 4 ही होगा इसका answer, और 2, 2 का difference छोड़ देना है, 2, 4, 6, 8, 10, 12, so on, ठीक है, तो up to 100 even number कितने होंगे, even number भी 50 होंगे, जैने कि n की value होगी, आपकी 50, और जब भी आपको average निकालने होगी, even number की, even number की, तो आपका answer आ जाएगा, n plus 1, n plus 1, n कितने हैं आपका 50, 50 plus 1 करेंगे, तो right answer होगा, 50, 1, next question है, find the average of all the numbers between 6 and 34, which are visible by 5, हमने average निकालने हैं, उन number की, जो 6 और 34 के बीच हों, और 5 से divide हो जाएं, ठीक है, 6 और 34 के बीच हों, और divide हो जाएं, सिदे-सिदे 5 से, जो 5 से divide हो जाएं, तो 6 और 34 के बीच क्या क्या होगा, 6, 5, देखो, 5 के multiple देखिए, 5 का first multiple होगा, 5 into 1 करेंगे, तो 5 ही आ जाएगा, second multiple होगा 5 into 2 करोंगे तो 10 आजाएगा 5 into 3 करेंगे तो 5, 6 और 34 में नहीं लाई करेगा ठीक है 10 आएगा जहाँ जहाँ पे 10 के बाद 15 आएगा 15 के बाद 20 आजाएगा 25, 30 आगे 35 होगा लेकिन हमने 34 तक ही देखने हैं तो कौन-कौन सा इनका सम करेंगे 10 प्लस 15 प्लस 20 प्लस 25 प्लस 30 और डिवाइड कर देंगे नमबर आप अब्जर्वेशन 1, 2, 3, 4, 5 तो जहां से 10, 15 को एड करेंगे 25, 25 और 20 करेंगे 45, 45 और 25 करेंगे 70, 70 और 30 करेंगे तो बन जाएगा 100, 100 बाइग तो 5, 20 से कटेंगा 120 होगा इस question का right answer next question देखिए find the average of first 5 multiple of 3 first 5 multiple of 3 जो 3 के table में है उनकी average निकालनी है तो first 5 multiple of 3 क्या होंगे पहले 3 into 1 करेंगे 3 आजाएगा 3 into 2 करेंगे 6 आजाएगा 3 into 3 करेंगे 9 आजाएगा 3 into 4 करेंगे 12 आजाएगा 3 into 5 करेंगे 15 जो आपके first 5 multiple of 3 होगे ठीक है इनकी average निकालनी है तो average निकालनी होगे तो जो जो बन जाएगा आपका sum of observation by number of observation number of observation कितनी है 1,2,3,4,5 5 तो 3 plus 6 करेंगे 9,9 और 9,18,18 और 12,30 30 और 15 करेंगे 45,45 by 5 जो 9 से कट जाएगा 9 होगा best question का right answer एक method लोगो देखिए देखिए क्या निकालना था 3 था 6 था first 5 multiple of 3 डूंड रहा है 3,6,9, 12,15 आपने क्या करना है 3 सब में है 3 को कामन ले लो अंदर आ जाएगा जब sum of observation करोगे तो 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 ठीक है तो यह आपका 3 as it is आ जाएगा और यह 1,2,3,4,5 बन जाएगा तो यह आपके natural number बन गे first 5 natural number करोगे तो क्या आएगा मैंने आपको सिखाया first 5 natural number की trick आपने क्या करना है n plus 1 by 2 n क्या है आपके 5 ठीक है यह 3 as it is आ जाएगा n आपका 5 5 plus 1 करोगे तो 6 आजाएगा 6 बाए 2 आजाएगा तो 2,3 से कटेगा 6 तो 3 into 3 करेंगे 9 देखिए दोनों matter से 9 ही answer है next question देखिए the average of 7 consecutive even number is 52 find the product of first and last number अगर आप basic से करोगे तो आपको पहले first 7 consecutive number let करने पड़ेंगे x x plus 2 x plus 4 इस तरह से लेकिन आप simple देखिए number कितने 7 तो आप counting कर लिए 1,2,3,4,5,6,7 और मैं आपको बता दूँ average हमेशा center में ही फाल करेगी ठीक है तो 7 का center क्या होगा 1,2,3,4,5,6,7 का center होगा 4 पे जाने कि मेरे idea से 4 होगी average लेकिन उन्होंने average दे दिये 52 इसका मतलब 4 इकोल हो जाएगा 52 के और 52 के next आगे even number कुन सा होगा 54,56,58 और पीशे 52 के 50 50 होगा 48 होगा और 46 और मैं आपको बता दूँ जे होगा आपका first number जे होगा आपका last number उन्होंने बोला first और last की number का product 46 इन्टू 58 करेंगे 46 इन्टू 58 करेंगे तो हमारा right answer होगा 2668 I hope कि आपको अच्छे से मेरी tricks समझ आ रही होगी next question देखिए the average of 5 consecutive odd number is 45 find the sum of first and third number 5 consecutive odd number की average है 45 तो हमने बताना है first और third number का sum तो देखिए number कितने है 5 तो आप counting कर लेजिए 1,2,3,4,5 5 number है तो मेरी ID से average 3 पे होगी लेकिन उन्होंने दे दिये average 45 जैने कि 3 आपका 45 के उक्र होगा तो number कौन से consecutive odd word consecutive का मतलब होता है 77 वाले number ठीक है तो 77 वाले odd number तो 45 के बाद odd number कुन सा होगा 47 then 49 और 45 से पहले 43 और 41 उन्होंने बोला sum करना है first और third number का तो यह आपका first number होगा यह आपका third number होगा तो first number 41 plus 45 करेंगे तो बन जाएगा 86 86 होगा इस question का right answer next question देखिए the product of two consecutive even number is 7 to 8 find the largest and smallest number product दी है उन्होंने दो consecutive even number की कितनी है 7 to 8 728 तो मैं आपको बता दूँ जब भी average निकालनी होगी तो आपने क्या करना है इस number को 7 to 8 को plus 1 करना है और अंडूट में डाल देना है ठीक है यह बन जाएगा आपका अंडूट 7 to 9 7 to 9 अंडूट किसका अंसर आएगा मैंने आपको सिखाई है सारी ट्रिक 27 का square होगा आपका 7 to 9 जाँ फिर हम कह सकते है कि अंडूट 7 to 9 का क्या अंसर होगा 27 तो number कितने है 2 1 2 मेरे idea से 1 और 2 के 20 average होगी क्योंकि average मैंने बताया सेंटर में होगी तो average कितनी निकल के आई 27 अब number है consecutive even 7-7 पाले even number तो 27 के बाद even number आएगा 28 और पहले आएगा 26 और अब उन्होंना पुशा largest और smallest number largest number होगा 28 और smallest number होगा 26 देखिए मैं बार-बार बोग रहा हूँ मैं totally trick से बढ़ा रहा हूँ जिनको मेरी trick समय नहीं आ रही तो वो मेरी पहले video basic tricks की video देखें सारी स्टार्टिंग से फिर अच्छे से आपको trick समय जाए जाएगी next question देखिए the sum of 3 consecutive number is 81 3 consecutive number consecutive number होंगे साथ साथ वाले जैसे 1, 2, 3 3 consecutive number का सम दिया है उन्होंने 81 what is the difference of the square of first and last number तो first और last number के square का difference बताना है कितना होगा ठीक है the sum of 3 consecutive मैं आपको बता दूँ average क्या होगा आपका sum by number तो जहां से sum उन्होंने दिया 3 number का 81 है number कितने है 3 average निकल के आजाएगी 27 ठीक है number कितने थे 3 1, 2, 3 तो 3 number की average मेरे idea से 2 पे होगी center में होगी लेकिन उन्होंने दे दिया 27 27 निकल के आगई है average अब number है consecutive साथ साथ वाले 27 के बाद 28 आएगा और 27 से पहले 26 आएगा अब उन्होंने difference बोला है square आप first और last यह last number है आपका यह आपका first number है तो last number का square करेंगे 28 का square करेंगे और first number 26 का square करेंगे और इन दोनों का difference बताना है ठीक है 28 का square करेंगे तो वो बन जाएगा 7, 8, 4 और 26 का करेंगे तो बन जाएगा 6, 7, 6 और दोनों का difference करेंगे तो बन जाएगा 108 108 ही होगा इस question का right answer next question देखिए the average age of 36 student in a group is 14 year if the teacher is included to it then the average increased by 1 find the teacher age teacher की age find करने है ठीक है तो average of 36 students in a group कोई group है उसमें 36 student है उनकी average है 14 तो मैं जहां से total sum निकाल लूँगा total sum निकालने के लिए मुझे 36 into 14 करना होगा तो 36 into 14 करेंगे मैं आपको जहां पर एक शोटी सी ट्रिक सिखा देता हूँ 36 into 14 जब भी एक ही step में answer निकालना हो तो क्या करना है इन दोनों की multiply करो 6 into 4 करेंगे 24 आजाएगा 2 carry फिर 4 की 3 के साथ करनी है 12 और 6 की बन के साथ 4 into 3 करेंगे 12 और 6 into 1 करेंगे 6 12 और 6 18 18 और 2 carry वाला करेंगे 20 20 का 0 आजाएगा दोब़ारा 2 carry फिर 3 into 1 करेंगे 3 और 2 carry वाला 5 जहें बन जाएगा 504 फिर उनना ने बोला if the teacher is included अगर teacher की age student कितने से 36 अगर teacher को भी डाला जाए तो कितने हो जाएंगे 37 if the teacher is include to then the average increased by 1 तो average भी 1 बढ़ जाएगी पहले average कितने सी 14 अब 1 बढ़ेगी तो कितने हो जाएगी 15 ठीक है तो 37 into 15 करेंगे तो 7 into 5 35 3 carry 5 into 3 15 7 into 1 7 15 और 7 करेंगे 22 22 और 3 carry वाला करेंगे 25 5 2 carry तो 3 into 1 3 और 2 5 यह बन जाएगा 5 5 5 ठीक है जे थी 36 student की average और उनका sum जे था 36 student के साथ teacher की भी average और उनका sum जाने कि इसमे teacher include किया है जब इदव teacher है और teacher की यह बतानी है जे teacher वाला समा आजाएगा जे बच्चों वाला समा आजाएगा सिर्फ इन दोनों का difference करेंगे तो बन जाएगा 51 तो जे 51 होगी उस teacher की is right answer होगा 51 next question देखिए the average of 5 number is 27 5 number की average है 27 if 1 number is excluded अगर एक number बाहर निकाल दिया जाए then the average becomes average रह जाएगी 25 find the excluded number जो number बाहर निकाला है वो बताना है क्या था ठीक है the average of 5 number 5 number की average है 27 तो मैं इनका sum निकाल लूँगा 5 into 27 कर लूँगा तो जे बन जाएगा 135 फिर उन्होंने बोला if one number is excluded एक number निकाल दिया जाए तो पहले number थे 5 अब रह जाएगे 4 then the average become तो average बन जाती है 25 मैं 5 नमबरों का sum निकाल दिया 135 अब 4 का निकालूँगा तो 4 into 25 करेंगे 100 जाने कि पहले 135 बना था sum 5 नमबरों का 4 का बना है 100 एक number बाहर निकाला है बही हमने बताना है 135 में से 100 निकालेंगे 35 35 होगा वो number जिसको बाहर निकाला गया है जाँ फिर हम कह सकते हैं excluder number 35 होगा next question देखिए the average of 3 number is 77 the first number is twice the second number and the second number is twice the third number तीन नमबरों की average है 20, sorry, 77 और जो first number है वो twice है second number से जाने कि पहले वाला number double है second से दूसरे वाले से and second number is twice the third number और दूसरा वाला double है तीसरे वाले से तो बताओ first number क्या होगा तो हमें बताया किसके बारे में नहीं है तीसरे के बारे में तो हम लेट कर लेंगे third number को x ठीक है third number x select कर लिया अब उन्होंने बोला था second number जो है वो twice है third number का अगर third x है तो second क्या होगा twice होगा तो two x होगा ठीक है first क्या होगा उन्होंने बोला था first number is twice है second number और first second का twice है अगर second two x है तो first twice होगा तो 4x होगा और इन तीनों की average है 77 तो average क्या होगा sum by number ठीक है तो average दी है उन्होंने 77 और हम number का sum करेंगे तो बनेगा x plus 2x plus 4x by number नमबर कितने है तीन तो जहां से 77 इकल टू x 2x 4x 40261 7x by 3 तो 7 into 17 7 into 11 करेंगे तो बन जाएगा 77 तो जहां से 3 की cross multiply होगी 11 into 3 करेंगे 33 equal to x x की value आ जाएगी 33 x हमें किसको लटकी है third number को बट निकालना है हमने first number first number है हमारा 4x तो first number है 4x जहां से 4 into x हमने निकाली है 33 33 4 into 33 करेंगे तो बन जाएगा 132 जाने की first number क्या होगा 132 132 होगा इस question का right answer next question देखिए the average of a and b is 20 b and c is 19 and c and a is 21 find the value of a तो हमें a की value find करें average है a और b की तो a और b का अगर मैं sum करूंगा average अगर 20 है तो sum double होगा 40 होगा b प्लस c का करूंगा तो 19 का double करेंगे तो 38 बन जाएगा और c और a का करूंगा तो 21 का double करूंगा तो 42 जहां से a plus b b plus c c plus a हर बंदा double बार है तो जहां से two बार two time a plus b plus c equal हो जाएगा इन तिनों का sum करेंगे तो बन जाएगा 120 और जहां से a plus b plus c करेंगे तो जह 2 से 60 से कटेगा तो यह बन जाएगा 60 के उकोल बट हमने निकालना है a किस तरह से निकल सकता है यह निकालने के लिए अगर मैं a plus b plus c में से minus कर दूं b plus c तो हमारा बच जाएगा a तो जहां से a plus b plus c मैंने निकाल लिए 60 आ गया minus b plus c कर लूं तो b plus c की value है 38 तो 38 करूंगा minus तो बन जाएगा 22 जाने कि a की value क्या होगी इस question का right answer होगा 22 next question देखिए the average of 25 result is 18 the average of first 12 result is 14 and that of last 12 result is 17 find the 13th result 25 result की average है 18 25 में से first 12 की है 14 और last 12 की है 17 और जो बच जाएगा वो 13 होगा बही हमने बताना है देखिए 1,2,3,4,25,25 देखिए मैं आपको समझाने के लिए continue लिख रहा हूँ बना इतना lengthy answer नहीं है ठीक है the average है 25 result जनकी इन सब भी नंबरों की average है 18 इन में से first 12 की first 12 आपको बन जाएंगे ये इनकी है 14 और last 12 आपको बन जाएंगे जहां तक इनकी है last 12 is 17 और बीच में बच जाएगा 13 रिजल्ट जेही हमने बताना है देखिए टोटल कितने है 25 25 की है 18 तो टोटल सम निकाल लूँगा मैं 25 इन्टू 18 करेंगे तो बन जाएगा 450 450 फरस्ट 12 की है 14 तो फरस्ट 12 का सम कर लूँगा तो 14 इन्टू 12 करेंगे तो बन जाएगा 168 और last 12 की है 17 तो 17 इन्टू 12 करेंगे तो बन जाएगा 204 अगर मैं 25 रिजल्ट में से फरस्ट 12 और last 12 जाने कि 24 बन जाएगे इनको माइनस करूँगा तो मेरे पास एक रिजल्ट बच जाएगा वो होगा 13 बही मैंने निकालना था इन दोनों का सम करूँगा तो यह बन जाएगा आपका 372 372 तो 450 होगा 25 का 25 और यह बन गया 24 का रिजल्ट ठीक है अगर 25 में से मैं 24 का माइनस करूँगा जाने कि 450 में से माइनस करूँ 372 तो रिजल्ट आंसर क्या आएगा माइनस करेंगे तो बन जाएगा 78 और यह 78 होगा 13 रिजल्ट जिसे हमने निकालना था 78 होगा इस क्वेशन का राइट आंसर सेम लास्ट वाला ही है लास्ट की तरह ही है तो 11 रिजल्ट की आवरेज दी है तो हम समन निकालेंगे 11 इंटू 60 करोगे तो आपने कुछ नहीं करना 11 इंटू 6 करना है सिर्फ 66 हो जाएगा और 0 साथ में लगा देना ठीक है फर्स्ट 6 रिजल्ट की दी है उन्होंने फर्स्ट 6 की है 58 तो 6 इंटू 58 फर्स्ट 6 का हम सम निकालेंगे तो 8 इंटू 6 करेंगे 48 4 कैरी तो 6 इंटू 5 करेंगे 30 30 और 4 34 और लास्ट 6 की दी है 63 तो इनका भी सम निकालेंगे 6 इंटू 3 करेंगे 18 1 कैरी 6 इंटू 6 करेंगे 36 औ बन जाएगा हमारा 3 7 8 3 4 8 8 8 16 बन केरी 7 4 11 और बन केरी 3 3 6 और बन सेवन जाएगा 7 2 6 और इन दोनों का डिफ्रेंस कर देंगे 7 2 6 में से 6 6 0 माइनिस करूंगा तो बच जाएगा 66 66 होगा वो 6 रिजल्ट जो हमने निकालना था 66 ही होगा इस क्वेशन का राइट अंसर next question देखिए the average of 45 number is 30 45 number की average है 30 the average of first 30 number is 20 and last 14 number is 10 find the last number total 45 number है जिनकी average है 30 45 में से first 30 की average है 20 और next 14 30 और 14 बन जाएगा 44 और next 14 की है 10 तो एक बच जाएगा 45 वही हमने निकालना last number ठीक है तो हम सम निकाल लेंगे 45 into 30 करेंगे तो आपने क्या करना है 45 into 3 करना है बन जाएगा 135 और 0 को as it is लगा देना है जे सम बन जाएगा 45 का first 30 का है 20 तो 30 into 20 करेंगे आपने 3 into 2 करना है 6 और दोनों 0 साथ में लगा देने है ठीक है और next 14 का उन्होंने बोला है 10 तो 14 into 10 करेंगे 140 यह आपके 30 और 14 नंबर क्याने की 44 नंबरों का सम बन जाएगा 740 और 45 नंबरों का सम है 1350 तो जहां से आप इन दोनों का difference देखेंगे तो वो बन जाएगा 1350 में से 740 माइनस करेंगे तो 5 में से 4 जाएगा 130 में से 7 जाएगा 6 तो 610 होगा इस question का right answer जाने की 610 होगा last नंबर जो हमने निकालना था next question देखिए average age of P and Q is 6 years less than that of Q and R then what is the difference between ages of P and R average age जो P और Q की average है वो 6 साल कम है Q और R की average age से ठीक है तो हमने difference बताना है P और R की age का average is of P and Q 6 years less है Q और R तो Q और R की हम अगर average निकालेंगे तो बन जाएगा Q plus R by 2 जाने की sum of observation by number of observation इन से इनकी average से कम है तो मैं आपको बता दूँ कम ज्यादा होगा तो minus का sign आएगा किस से average is of P and Q के Q से तो P और Q का हम सम निकालेंगे P plus Q by 2 आजाएगा कितना है 6 years का ठीक है तो Q plus R minus P plus Q टू टू दोनों में कामन है तो टू टू else हम आजाएगा और Q plus R minus P और minus और plus होगा तो minus Q आजाएगा equal to 6 के तो जहां से Q minus का Q plus का cancel हो जाएगा R minus P equal to 2 की 6 से multiply होगी तो 12 हमने यही बताना था difference बताना था P और R का तो P और R का difference निकालेंगे 12 होगा इस question का right answer और जे थी आपकी average की first video मैं इस पर एक वीडियो और बनाना चाहूंगा थोड़े question का level high रखूंगा ताकि आपको पूरा average अच्छे से समझाए जाए जाए लास्ट टाइम दिवारा बोलना पड़ रहा है जो ने हैं जो first time वीडियो देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइ मिलेंगे next class में